खबरों की कतार लगातार MP से जुड़ी हर खास खबर आपके मोबाइल पर आपके वक्त पर MP News से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल MP News TV लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी रभूलें नमस्कार MP News पर आपका स्वागत है आपके साथ मैं हुनिती अब तक चर्चाओं में बना हुआ था कॉंग्रेस का अंतरकला लेकिन लगता है कि अब बारी है बीजेपी की जी हाँ पूर्व मुख्यमंत्रे शिवरासे चोहान यहां अपने ही संगठन से अलग थलग पड़ते हुए नजर आ रहे हैं क्या है पूरा मामला आए जानते हैं हमारे समवादाता संदीब जी से संदीब जी फिलहाल देखा जा रहा है कि कहने कहीं शिवरासे चोहान को अपने ही संगठन का समर्थन नहीं मिल रहा है क्या कुछ अपडेट्स है आपके बिलकुल निदी अब तक भारती जनता पार्टी कॉंग्रस पर अंतरकला के बारे में जो है सियासी बयान बाजी करते होई नजर आ रहा था यह बात कहीं जाती थी कि मद्धप्रदेश में सिर्फ कॉंग्रेस में ही जो है गुटबाजी देखने को मिलती है लेकिन जब से भारती जनता पार्टी विपक्ष की भूमिका में आई है तो लगातार बीजेपी की जो है अंद्रू निकला सामने नज संगठन का ऐलान हो रहा है तो कहीं न कहीं यह दिखाया जा रहा है या देखने को हम देख सकते हैं कि वाकई में संगठन में सब कुछ ठीक नहीं है क्योंकि जिस तरीके से पूर्मुक्मंत्री शिवराज सिंग चोहान लगातार अगर बात करें बाड़ पीडितों का दोरा नहीं करती है तो भारती जनता पार्टी 22 सितंबर से सरकार के खिलाफ सड़क पर उत्रेगी लेकिन वहीं दूसरी तरफ नजारा कुछ अलगी देखने को मिल रहा है क्योंकि यहां पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक राके सिंग ने ऐलान किया है कि बाड़ के खिलाफ 20 सि राय जाएगा तो कहीं न कहीं दोनों दिगज नेताओं की राय अलग अलग नजर आ रही यहां पर पूर्मुक्षमंत्र शिवराज सिंग चोहान भारती जनता पार्टी के बड़े नेता माने जाते हैं लेकि संगठन के मुख्या फिलाल राके सिंग है लिहाज राके सिंग बाड़-पीड़ित इलाकों का मनसौर में दोरा करने पहुँचे हैं तो वहाँ पर उन्होंने काहें कि सरकार के पास में 20 तारिक तक का मोका है अगर सरकार राहत कारिं नहीं करती है यह मौबजा नहीं देती है बाड़-पीड़ितों का तो उनके खिलाब 22 सितंबर से परफ़ीनटा पाटी के संघतन है उसमें गुट्वाजी को दरसाता है कि किस तरीके से शिवराजी चौहन अपने संघतन में अलग ठलक पड़े लेकिन फिलाल इसका लेकर सूबे की सियासत पूरी तरीके से गर्म नजर आ रही है. कि सिंग बात करें किसी भी सभा की जनसभा की हम बात करें तो ऐसे मैं देखा जाता था कि शोहान पूरा संगठन चलता था लेकिन अब ऐसे क्या हालाग armour निदी प्रिष निध्य गाने सuka अलग जा रहा है और शिवराज जोसे य chef हान बहुत आध करते हैं यानि कि जहां जहां शिवराज का एलान होता था वहां वहां संगठन उन्हीं उसी एलान पर काम करता था लेकिन जैसे ही सत्ता की कुर्षी शिवराज के नीचे से खिसकी उसके बाद से संगठन और शिवराज अलग-अलग होते हुए नजरा रहे सब सब पहला मैं उधारन द संगठन की तरफ से करारा जटका लगा था और संगठन ने उन्हें अभार यात्रा निकालने की परमीशन नहीं दी यनिक अपने आप में शिवरास लगातार हजपा संगठन की गाइडलाइन से आगे निकल कर वो आंदोलन कर रहे हैं तो जिस तरीके से शिवराज सिंग चुहान जब सत्ता में थे तो संगठन उनके साथ नजर आता था, वही संगठन सत्ता जाने के पाद उनके खिलाफ इसलिए खड़ा हुआ नजर आ रहा ह क्योंकि शिवराज सिंग चोहान कहीं न कहीं जो भारती जनता पार्टी का संगठा ने उसके गाइडलाइन से आगे निकल कर काम कर रहे हैं। भारती जनता पार्टी के संगठन पर निशाना साधिते हुए नजर आ रही है। बीजेपी के लिए अच्छा संकेत नहीं है। लेकिन जिस तरीके से ये अंद्रूनी कलह सामने आ रही है वो वाकई में ये साबित करती है कि कॉंग्रेस में ही नहीं बलकि भारती जनता पार्टी में भी अब गुटबाजी जो है उभरती हुए नजर आ रही है। जी तो अगर देखा जाए तो वैसे तो शिवरास्य चोहान काफी लोगप्रिय चहरा है मधिपदेश की अगर हम बात करें हलाकि नैशनल लेवल तक भी अगर देखा जाए तो शिवरास्य चोहान की काफी पहुँचे लेकिन फिलहाल जो है संगठन उनके समर्थन में नजर नहीं आ रहा है हलाकि अब ये देखना होगा कि ये विरोध प्रदर्शन कब हो पाता है किसके नेतरत्व में होता है यही सारी अपडेट्स हम आप तक पहुचाते रहेंगे संदीब जीन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धनिवार MP News पर खबरों का दौर MP से जुड़ी हर खास खबर आपके मोबाइल पर आपके वक्त पर MP News से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल MP News TV लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाना जरा भीदा भूलें